Hey guys, this is Ajay and Sony वापस आ रहा है नई स्मार्टफोन के साथ जिन में से एक होगा mid-range smartphone यानि 16-17,000 की pricing रखेंगे Xperia L2 के नाम से फोन है, तो चलिए आज उसकी बात कर लेते हैं So guys, Sony Xperia L2 स्मार्टफोन बार फार्म फाक्टर का फोन है और ये इस Consumer Electronics Show 2018 में already Sony ने launch कर दिया है US की market में इस month launch हो जाएगा और hopefully इस month के end तक या March के month तक ये इंडिया में भी launch हो जाएगा, guys, pricing की बात करें तो 16-17,000 की pricing समझे लेकिन अगर आप already existing brands जो की इंडिया में हैं, specs compare करेंगे तो ये काफी expensive और थोड़ा सा आउडेटेट फोन लाएगा, डिस्प्ले की बात कर लेते हैं पहले इस 5.5-inch का HD डिस्प्ले है जी हाँ, full HD डिस्प्ले नहीं है यानि 720p इसका screen resolution रहेगा और साथी साथ, guys, जमाना है 18-9 aspect ratio, यानि end-to-end डिस्प्लेइस का वो भी इसमें नहीं है नॉर्मल डिस्प्ले है कामरा की बात करें, तो पीछे की तरफ हमें 13MP का कामरा मिलता है पर्चसाइस F2.0 है कई सारे ब्रांड से पर्चसाइस से काफी बड़ा दे रहे हैं और डूल कामरा दे रहे हैं Sony ने यहां specify नहीं किया है कि इसमें single camera lens से आप portrait mode images ले पाएंगे जसके Google Pixel 2 में है वो एक काफी expensive phone है उसमें software इतना बढ़िया दिया गया है dual pixel technology उसकी गयी है जिसके विज़े से वो यह सब कर पाता है लेकिन उस चीज का यहां पे कोई mention नहीं है although guys let me tell you that Sony के phones अच्छी images खीचते हैं Sony is pioneer when it comes to smartphone cameras anyways front facing camera 8 megapixel का है wide shot selfie इसमें brand put up कर रहा है प्रोसेसर की बात करें तो MediaTek का प्रोसेसर है RAM सिर्फ 3GB है dual sim यह phone रहेगा 3300 mAh पैटरी रहेगी इसमें कुछ features है जैसे ARFX आपको Sony के software में मिलते हैं Android Noga के साथ launch होगा Oreo भी इसमें नहीं है Oreo आना चाहिए अगर आप 2018 में कोई phone launch कर रहे हैं कई पुराने phones भी Oreo update पर आच चुके हैं तो यह Noga के साथ ही launch होगा इसमें एक feature Sony दे रहे हैं कि आपकी battery के दो features हैं तो ब्यूनिस बैटरी फर्स्ट एक health check system इसमें चलता रहेगा वो आपका बताता रहेगा कि battery आपको रिप्लेस करानी चाहिए या नहीं and secondly जब आप सो रहे हैं तो लूंक दूरेशन के बैटरी प्लग दिन करके आपकी battery खराब ना हो जाए या ब्लास ना हो जाए but then again price के साफसे it's completely not worth it hardcore dedicated sony fans इसको definitely देख सकते हैं लेकिन यहां पे अगर sony इसको 12-13,000 के इन में launch करेगा तो ही यह कोई impact create कर पाएगा इंडिया जैसी market में price मुझे नहीं लगता इतना ही काम इसको price करेगा तो देखने वाली बात रहेगी तो phone जैसे ही आता है मैं आपको और updates लाता रहूँगा फिलाल मुझे बताइए आपको sony xperia l2 phone कैसा लगा और कोई भी query है guys यहां पे subscribe button hit कर दीजिए अपनी query comment section में छोड़ दीजिए मैं सारी personally answer करो guys query and please don't forget to hit the subscribe button over here get connected with me this is Ajay signing off take care guys